केट केम टीटोरियल में आपका स्वागत है आज हम देखेंगे हिंज मैट क्या होता है हिंज मैट की हेल्प से हम ये दो पार्ट हिंज के वो कनेक करेंगे तो मैट में जाईए और यह मेकानिकल मैट है उसमें जाईए मेकानिकल मैट में हिंज ऑप्शन है सेलेक कीजिए हिंज option जैसे ही select करेंगे दो window open होगी co-centric selection, coincident selection co-centric selection में हमें face हमें rounds जो part हमें co-centric center में लाना है उसे select करते हैं तो ये inside circular part और ये inside circular part ये co-centric हो गया हमने already study किया हमारे पिछले lecture में अब coincident में हमें faces select करने होंगे हम ये एक face select करेंगे और एक ये face select करेंगे जैसी हमने select किया वह hinge आके अपनी जगह पर बैठ गया हम select करते हैं ओके अब ये हमने hinge select कर लिए अब ये देखिए hinge 360 degree घूम रहा है हमें इसे limit देनी है तो हम अपने previous method पर यानि कि angular mat पर जाते है advanced mat यहां देखिए angular mat है यहां पहले हम surface select कीजिए ये surface और ये surface यह angle 30 degree है हम zero करते हैं इसे देखिए अब ये plane हो गया zero degree हो गया maximum limit 180 degree और reverse limit हम minus 30 degree select कीजिए ok ok अब देखते हैं ये देखिए minus 30 जाएगा और plus 180 ये देखिए तो ये हमारा hinge तैयार हो गया hinge mat की help से ये हमने relation देखा hinge mat ये बहुत useful relation है उमीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया हो अगला वीडियो देखिए gear mat